Hello, good morning my dear students. आज मैं आप सभी को पार्ट सात मेरी किताब हिंदी फर्स्ट का पेज नंबर फोर्टी से फोर्टी टू तक सिखाऊंगी। रिमझिम टू जो है बुक आपकी, उसका। मेरी किताब। माँ ने वीरू को एक संदेश देकर अपनी बहन के पास भेजा। माँ ने वीरू को एक संदेश दिया, एक आदेश दिया और अपनी बहन के पास भेजा। मौसी ने प्यार से वीरू को अंदर बुलाया और बैठ में ले गई। बैठक जो थी उसमें ले गई और उसको अंदर बुलाया मौसी ने वीरू को कि तुम अंदर आ जाओ और बैठक में ले गई। बैठक में कदम रखते ही वीरू अचकच के से अच रज से ठिकक ठिठक गई, मतलब वो एकदम से भौचक्की रह गई, एकदम से सडनली जिसको बोलते हैं ना, अचानक से देख के वो भौचक्की रह गई। उसने सोचा, बाप रे, इतनी सारी किताबें। और वीरू ने बोला, इतनी सारी किताबें? देखा बैठक में बहुत सारी किताबें हैं। वहाँ नीचे से ऊपर तक किताबों से भरे खानों वाली दो लंबी दीवारें थी, मतलब दो दीवारें थी जिस पे पूरी दीवारों पे वो खाने बने हुए थे जिसमें पूरी में किताबें भरी हुई थी, मतलब शेल्फ जो बोलते हैं हम, वो बने हुए थे और उसमें सब में पूरी किताबें भरी हुई थी। वह आंखें फाड़े देखती रही। उसने अपनी आंखें और बड़ी हो गई उसकी, जब उसने इतनी सारी किताबें देखी तो वो आंखें फाड़ती हुई देखती रही। अंत में उसने साहस करके पूछा, क्या आपके पास में बच्चों के लिए भी किताबें हैं? उसने साहस करते हुए पूछा मौसी से कि मौसी आपके पास में बच्चों के लिए भी किताबें हैं क्या? मौसी ने कहा, हाँ, यह देखो, यह वाला खाना और यह वाला। मौसी ने बोला कि हाँ, मेरे पास बच्चों की भी किताबें हैं, ये देखो, ये दो जो खाने हैं, जो रॉक रैक बने हुए हैं, वो दो जो रैक्स हैं, जो दो खाने हैं, उनमें बच्चों की किताबें हैं। वीरू ने हैरानी से कहा, इतनी ढेर सारी किताबें, मेरे पास तो इतनी किताबें नहीं हैं। वीरू ने हैरानी से कहा, जब उन्होंने बोला कि दो ही खाने हैं, इनमें बच्चों की किताबें हैं, इनमें देख लो तुम, तो वीरू ने हैरानी से कहा, इतनी सारी किताबें, इतनी ढेर सारी किताबें, मेरे पास तो इतनी किताबें हैं ही नहीं। मौसी ने कहा, यदि तुम चाहो तो मैं पढ़ने के लिए तुम्हें कुछ किताबें दे सकती हूँ। मौसी ने बोला कि अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हें पढ़ने के लिए कुछ किताबें दे सकती हूँ।
तुम्हें किस तरह की किताबें सबसे अधिक पसंद है? तुम्हें किस तरीके की मतलब जो किताबें होती हैं, कुछ होती हैं जनरल नॉलेज से रिलेटेड जो हमारी नॉलेज बढ़ाती हैं, कुछ होती है रीडिंग की, कुछ होती हैं स्टोरी बुक्स, कुछ होती हैं राइम्स की जो पोएम होती हैं उनकी। तो तुम्हें किस तरीके की किताबें पसंद है? उसकी मौसी ने पूछा। वीरू ने धीरे से कहा, मुझे मालूम नहीं। वीरू ने बहुत धीरे से बोला कि मुझे नहीं पता कि मुझे कैसी किताबें पसंद हैं। मौसी ने एक किताब निकाल कर वीरू को पकड़ाई और कहा, तुम यह किताब पढ़कर देखो। मौसी समझ गई कि उसको नहीं पता कैसी किताबें पसंद है तो मौसी ने धीरे से एक किताब निकाली और वीरू को पकड़ा दी और बोला, तुम इसे पढ़कर देखो, तुम इसे पढ़ो। वीरू घबरा कर पीछे हटी और बोली, बाप रे, ये तो बहुत मोटी है। वीरू ने पीछे हट गई, थोड़ा सा वो घबरा कर पीछे हटी और बोली, बाप रे, ये तो कितनी मोटी बुक है। मौसी ने सुझाव दिया अच्छा तो फिर शायद यह वाली ठीक रहेगी। फिर मौसी ने बोला, ठीक है, तुम ये वाली रहने दो, ये बहुत मोटी है तो। मौसी ने सुझाव दिया अच्छा तो फिर शायद ये वाली ठीक रहेगी। मौसी ने एक और बुक निकाल के दी, उसको एक और किताब निकाल के दी और बोला कि तुम ये वाली रख लो, ये वाली पढ़ो तुम। वीरू बोली, यह बहुत बड़ी है, पर ये तो बहुत लंबी है, मेरे बस्ते में नहीं आएगी। और वीरू ने बोला, मेरे तो बस्ते में, मेरे बैग में, मेरे स्कूल का जो बैग है और मेरा जो बैग है उसमें नहीं आएगी, ये तो बहुत बड़ी बुक है, बड़ी किताब है। मौसी ने एक तीसरी किताब दिखाई और इसके बारे में क्या ख्याल है? वीरू ने किताब के पन्ने पलटे और यह फैसला किया, इसमें पढ़ने के लिए बहुत कम है। इतनी छोटी छोटी तस्वीरें और यह किताब बहुत पतली है। फिर मौसी ने क्या किया, मौसी ने एक और तीसरी किताब दिखाई उसे, वीरू को, और इसके बारे में क्या ख्याल। मौसी ने कहा, तुम्हारा इसके बारे में क्या ख्याल है? वीरू ने किताब के पन्ने पलटे। वीरू ने जब उसके किताब के पन्ने पलटे, इधर उधर पेज टर्न किए जैसे, और यह फैसला लिया कि इसमें पढ़ने को बहुत कम है क्योंकि इसमें चित्र जो हैं वो ज़्यादा हैं, इसी छोटी छोटी तस्वीरें हैं इतनी, और इसमें छोटी छोटी तस्वीरें भी हैं और ये पतली भी है और ये किताब बहुत पतली है। तो वीरू ने, मौसी ने कहा, वीरू मुझे तो लगता है कि मैं तुम्हें, तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती। मौसी ने बोला, मुझे लगता है वीरू मैं तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती। ऐसा करना, अगली बार जब तुम आओ तो अपने साथ एक फुट्टा लेती आना। फुट्टा होता है स्केल जिसको हम बोलते हैं वो। तो मौसी ने बोला कि मुझे, मैं तुम्हारे लिए किताब नहीं चुन सकती, एक काम करना, जब तुम अगली बार आओ तो तुम एक फुट्टा, एक स्केल लेके आना। वीरू ने पूछा, फुट्टा क्यों? मौसी ने हंसकर कहा, मौसी ने हँसते हुए बोला, तुम्हें जितनी मोटी किताब चाहिए तुम नाप कर ले लेना। मतलब तुम्हें जितनी मोटी किताब चाहिए होगी तुम उसके स्केल से जो फुट्टा है उससे नाप कर उतनी ही मोटी ले लेना। हँसते हुए मौसी ने बोला, ठीक है ना? वीरू ने माँ के भेजे हुए कागज़ को मेज पर रखा और भाग खड़ी हुई। तभी वीरू ने जो कागज़ दिया था मौसी के लिए, वीरू की जो माँ ने कागज़ दिया था मौसी के लिए, वीरू ने वो टेबल पे मेज पर रख दिया और वहाँ से भाग गई। आशा करती हूँ कि आप सबको ये पाठ समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।